हरी हम फ्रेंट्स आज हम लड़ू को पांजिक के लिए अपने इस होली स्पेशल ड्रेस के साथ का होली स्पेशल मुकट बनाएंगे जो मैंने कुछ इस तरह से बना कर रखा हुआ है और एक अब हम आपके साथ बैट कर बनाएंगे तो चलिए इस तरह की वीडियो शुरू कर लिए तो चलिए फ्रेंड्स आज हम अपना इस तरह का मुकट बनाना शुरू करते हैं तो मुकट शुरू करने के लिए हमने यहां पर यह देखिए फ्रेंड्स कि एक कि दो कि और यह तीन तीन चैन बनाएंगे और इस तरह से फर्स्ट में जाकर इस तरह से हम इस तरह से हम स्लिप स्टिच कर लेंगे कि कर फ्रेंड्स ना करने के बाद हमने एक दो और तीन तीन चैन बनानी है और इस होल में हमने अब एट टाइम डबल कोश्या बना रहा है इस तरह से फ्रेंड्स इसमें हम एट बार डबल कोश्या बनाती जाएंगे ठीक है फ्रेंड्स तो यह देखिए फ्रेंड्स ही बनाने से कुछ इस तरह से दिखाई देगा तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने इसमें एट डब कोश्या बना लिये है और अब फिर उन समय से सिप्स्टिच नी करना इसी तरह से हाफ सर्कल की तरह रखना है और अब हम इस तरह से वाग करेंगे जिसमें अब हम यह देखिए वन टू चैन लेंगे और अब हम यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यह नेक्स्ट चैन में जाएंगे और इस तरह से डबल हाफ कोश्या बनाएंगे ठीक है फ्रेंड्स इस तरह से हमने डबल हाफ कोश्या बनाया अब नेक्स्ट चैन में हम दो बार डबल हाफ कोश्या और फिर नफ्र हंदये उसमे हम वार हव पोस्य कंप्लीट करेंगे की टरफ इस तरह से मैंने अपनी यह सेकिन्ड रॉप को कम्प्लीट कर लिया है अब आपने इस वाइड करेंगे और इस नागे को कट करेंगे और इसके बाद हम रैड करेंगे वूल एड़ करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर अब हम रैड कलर का वूल को टैस्ट कर रहे हैं इस तरह से यह देखिए फ्रेंड्स कि इस तरह से एड़ किया हुने ठीकर फ्रेंड्स अब हम इसमें इवरी चैन में यह रिखिए फ्रेंड्स एवरी चैन में इस तरह से अब करोशन अबनाते जैंगे है तो फ्रेंड्स मैं यह रोख को अपनी यहां तक कंप्लीट कर लूंगी तरह से इस तरह से हाफ क्रुष्या बनाते हुए की हेसे तो देखेए इस तरह से हम ने यह अप्र ग्रोस होघ्र अ है मैंधे इस तरह से हन् करेंगे और यहां से दिख्यक एक दो और यहां से एक वस्टास नहींगे अब हम दिख्यू में है यहाँ पर इसमिंगे दोबर डबल खूल रख चिर बनांगे इस तरह suspended का चीक है फ्रेंड्स को एक चैन में हम ने हम 네 सी तरह से कंप्लिट करेंगे चैन लिया है और नेक्स्ट चैन में जाएंगे और फिर से एक डबल कोश्य अबनाएंगे और यह मेरे जो पीछे रागए रहे हैं इन दागों वह साथ में अज़स्ट करके भून लेंगे ताकि यह बाद में इस तरह से अब हम फिर इसमें दो बार डबल कोश्य अबनाया तो इसी तरह से इस रोग को भी हम कंप्लीट कर लेंगे तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर हमारी कलगी का बेस बनकर रेडी हो गया है अब लास्ट में अपने इस दागे को कट कर लेंगे इस तरह से अब हम इसमें फिलावर बनागे लगाएंगे तो देखिए इस तरह से यह हमारी कलगी बन ग़ेज़ी अब अब उसमें देखिए मैंने चोटे-चोटे फिलावर बनाये हूए है यह भी मेने इपनेद ड्रेस बनाना बताया हुआ है तो यह देखिए इन फिलावर को होगे इस तरह से रजस्ट करें के लगा लेंगे इस तरह से अब एक फिलावर मैं आपको बता देती हूँ जो मैंने पृष्ए बनाना बताया है, और अब जो मैं mamka बताऊंगी, वा सोल बनाना है, और मैं आपको इसको यह देख्ये, फोख से बनाना बता रही हूँ, तो देख्या Friends . फोग में बनाने के लिए भी वाई प्रोसेस है , इस तरह से हमको 8-10 बार धागे को लपेटना है, और सुरी में धागा डाल लेना है यह देखिए इस तरह से तो देखिए फ्रेंट्स यहां पर हमने दस बार धागी को लपेट लेना है और यह देखिए यह नीडर को यहां से एंटर करना है और यह देखिए जो सेंटर वाला होल है उसमें से इस तरह से निकाल लेना है और जो एक बर हम दुबारा करेंगे ताकि यह मारा नोट का ऊजाए तो यह देखिए फ्रेंट्स यह देखिए यह जो इस सुई का धागा है उसमें से Hang इस तरह से सोनल में द्नाओन nis the और इन अ is तरह से यह मेरा पका हुगा अब हम इसको यहां से कट कर लेंगे और अब हम इसको देखे धीरे-धीरे बाहर निकाल लेंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स इस तरह से अब हम यह साइड के जो है इस तरह से निकाल लेंगे देखिए इस तरह से अगर आप पॉम्पम बनाना चाहे तो इसको इस तरह से कट भी कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपकी इच्छा है अगर आप उम्पम बनाना चाहिए तो इसकी कटिंग कर ले अगर आप फ्लावर चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से थोड़ा सा भी खेर ले और यह देखिए बिल्कुस माल से फ्लावर बन जाते हैं और यह देखिए एक्स्ट्र के दागे से अपनी इस कलगी पर अरज़स्ट कर लें ग tenthल खेरे कि यह वाई कलर के पर का यूस्ट कर रही हूं तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से अब हमने बहुत अर्वने इस तरह इस तरह दखे हैं अब मैंने इस परल को और फ्लावर को कलगी की ऊपर उपर से इस त इस तरह से इस तरह से इस तरह से अब हम इसको लगा लेंगे इस तरह से पुरा अच्छे से पका करके लगाएं स्टिच कर लोगी और इसी तरह से मैं यहाँ पर पूरे यह सारे फ्लावर्स को स्टिच करती हूं तो देखे फ्लावर्स इस तरह से मैंने अपनी इस कलगी को रेडी कर लिया है और एक फ्लावर फ्लेंड से इसके अंदर या सेंटर में लगाएंगे लेकिन यह हम अपनी पगड़ी के साथ जब इसको अटाइच करेंगे तब लगाएंगे तो फ्रेंड्स अब हमारी बारी आती है पगड़ी बनाने की तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ये पाश नंबर के लड़ो कुपाल जी की पगड़ी बना कर रखी हुई है तो फ्रेंड्स अगर आपको जानना है कि इस तरह की पगड़ी की से बनानी है तो मैंने पीकुक फैदर ड्रेस में अपना इस तरह का पगड़ी बनाना सिखा रखा है और फ्रेंड्स वो जो मैंने पगड़ी बनाई है वो मैंने तीन नंबर के लिए बना रखी है और ये हमेंने पांच नमबर के लिए बना रखे है और फ्रेंड्स इसके लिए जो हम पट्टी बनाएंगे वो हम 45 चैन्स की बनाएंगे तो जो मैंने तीन नमबर की बनाए है उसमें हमने चैन्स कम लिए है वो प्रसेस वही रहेगा बनाने का और सीलने का भी इसको मैंने सील भी रखा है तो इस तरह से friends हमको ये पगड़ी बना लेनी है और अब हम इसको इसके साथ अटेच करेंगे ये दिखिए friends मैं इसको इस तरह अटेच करूँगी यहाँ पी इस तरह से या आप इस तरह से भी कर सकते हैं लेकिन मुझे इस तरह पसंद है तो मैं इस तरह कर दूँगी या आप इस इस तरह से सीधा भी रख सकते हैं जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे कर लेना और अब हम इसको आपको लगा के देते हैं शाते हैं और यह देखिये यह flower को भी हम इसके साथ डाइज कर लेंगे इसी के साथ ही यहां पर मैं ध्रड लेते हूं गो तो देखे फ्रेंट्स मैं आप बेज़े से इस तरह से सूई को एंटर करेंगे और बाहर निकालूंगी इस तरह से तो friends ये देखिए इसमें हमने अब मोती को भी अटेच कर लिया है और इस तरह से अब हम इसको यहाँ पर सील लेंगे पीछे से ये देखिए इस तरह से 3-4 टांके लगा कर मैं इसको अच्छे तरह से सेट कर लूँगी देखिए friends इस तरह से ये मारा मल्टी कलर का मुकट बनकर रेडी हो चुका है friends अगर आपको मारी वीडियो पसंद आई हो तो please मारे चाइना हरी हम निटिंग को सब्सक्राइब जो करिएगा और देखिए इस मुकट को आप किसी भी ट्रेस के साथ आ सकते हैं क्योंकि ये मल्टी कलर का है तो thank you for watching रादे रादे